सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo Reno 8 5G के अंदर ColorOS 12 based on Android 12 का new software update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है काफी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं। साथ ही यहाँ पर ColorOS 13 का काफी सारे फीचर्स ऐड किए हैं, तो उन सभी फीचर्स के बारे में मैं यहाँ पर बताऊंगा। तो इसके लिए वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स और बग्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल देख सकते हैं, जहाँ पर आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo Reno 8 5G का मॉडल नंबर CPH2359 देखने को मिल जाता है। एंड इस बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको A.17 का New Update देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 0.96 GB का है। I mean ये 960 MB के आसपास का ये अपडेट जो है देखने को मिलता है। और ये आपको ColorOS 12.1 के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको 5 अक्टूबर 2022 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों जो ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को काफी ज्यादा लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। दोस्तों इस अपडेट को करने के बाद मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो अगर दोस्तों आप स्प्लिट स्क्रीन करते हैं या फिर एप्लीकेशन ओपन क्लोज करते हैं तो उस टाइम पर फ्लैश स्क्रीन प्रॉब्लम होता था। कुछ कुछ सिचुएशन में स्क्रीन फ्लैश होने लगता था या फिर स्प्लिट स्क्रीन करते थे तो उस टाइम पर भी स्क्रीन जो है फ्लैश करने लगता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप स्प्लिट स्क्रीन यूज करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है, जहाँ पर आपको नॉर्मल देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों आप जैसे ही नोटिफिकेशन एडिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको प्लस माइनस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये ऑप्शन दोस्तों ColorOS 13 Realme UI 4.0 का है, जिसके थ्रू आप अपने नोटिफिकेशन पैनल या नोटिफिकेशन ड्रावर को एडिट कर सकते हैं। अगर आपको नोटिफिकेशन ड्रावर में ऐड करना है तो आपको प्लस करना पड़ेगा, और अगर आपको उसमें से रिमूव करना है या हाइड करना है तो आपको माइनस पर क्लिक करके आप नोटिफिकेशन ड्रावर में से आइकन्स को हाइड कर सकते हैं। तो ये न्यू फीचर्स दोस्तों ColorOS 13 Realme UI 4.0 का है, जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। और यहाँ पर दोस्तों ये जो फीचर्स हैं किसी किसी यूजर को ही देखने को मिला है, तो यहाँ पर जिन यूजर को ये फीचर्स देखने को नहीं मिला है वो नेक्स्ट अपडेट का वेट करे, आपको ये फीचर्स आने वाले नेक्स्ट अपडेट में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, home screen and lock screen के अंदर ऐप ड्रावर सेटिंग में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको ऐप ड्रावर सेटिंग में ये चार ऑप्शन तो देखने को पहले ही मिलता था, लेकिन यहाँ पर पांचवा ऑप्शन जो है ऐड कर दिया है, add app search to notification drawer. जैसे ही इसको ऑन करते हैं तो आपके जो नोटिफिकेशन ड्रावर में ऐप सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जनरली दोस्तों ये क्विक सर्च के रूप में यहाँ पर सर्च का ऑप्शन ऐड कर दिया है, जिसे आप क्लिक करते हैं तो वो आपको ऐप ड्रावर में डायरेक्ट कर देता है, जिसके थ्रू आप अपने ऐप्स वगैरह को सर्च कर सकते हैं। तो इस फीचर्स को भी इस अपडेट के साथ ऐड कर दिया है। और ये फीचर्स दोस्तों किसी किसी यूजर को अभी तक देखने को नहीं मिला है। जिन यूजर को ये फीचर्स देखने को नहीं मिला है, मे भी आगे नेक्स्ट अपडेट में ये फीचर्स देखने को मिल जाएगा, तो उसके लिए वेट कीजिएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके फोन का स्क्रीन ऑफ होने के लिए ब्राइटनेस जो है लो होता है, डिम होता है या फिर हाई ब्राइटनेस होता है, तो उस टाइम पर फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अभी दोस्तों अगर आप ब्राइटनेस कम करते हैं या ज्यादा करते हैं तो आपको कोई भी फ्लिकरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है, तो इसे भी फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो फिंगरप्रिंट के अंदर यहाँ पर दोस्तों काफी सारे ऐसे यूजर थे जिसका जो फिंगरप्रिंट है वो प्रॉपरली रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से फिंगरप्रिंट से अनलॉकिंग करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको क्विक फिंगरप्रिंट अनलॉकिंग देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप रिसेंट टास्क से ऐप्स वगैरह क्लोज करते थे या फिर क्लियर रिसेंट टास्क करते थे तो उस टाइम पर डिस्प्ले इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप रिसेंट टास्क से कोई सा भी ऐप्स क्लियर करते हैं या क्लोज करते हैं तो आपको प्रॉपरली वर्किंग देखने को मिलता है, कोई भी डिस्प्ले इशू देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वॉलपेपर के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों जैसे ही आप वॉलपेपर सेक्शन में जाते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। पहले दोस्तों ये नॉर्मली देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पर अब इमेज के साथ आइकन टाइप का देखने को मिलता है। तो इस फीचर्स को यहाँ पर ऐड कर दिया है जो कि पहले देखने को नहीं मिलता था। यहाँ पर दोस्तों जो नाम है वो सेम देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर ऊपर में आपको कार्ड्स के रूप में या फिर कहिए कि आइकन्स के रूप में इमेज ऐड कर दिया है। तो कुछ इस टाइप से अब वॉलपेपर सेक्शन या वॉलपेपर इंटरफेस देखने को मिलता है। अगर दोस्तों ये फीचर्स आपके में नहीं है तो मैंने अपने Telegram ग्रुप का लिंक दिया है, वहां पर जाकर आप वॉलपेपर एपीके फाइल को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे ही इंस्टॉल करेंगे तो आपके में ये फीचर्स देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो नेटवर्क के अंदर यहाँ पर दोस्तों कोई कोई यूजर को जो है नेटवर्क का प्रॉब्लम देखने को मिलता था और किसी किसी यूजर को वोल्टी प्रॉब्लम देखने को मिलता था। वोल्टी जो है या फिर नेटवर्क जो है बार बार अप डाउन होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको प्रॉपरली वोल्टी और नेटवर्क जो है स्टेबल देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में फ्रेम ड्रॉप इशू और लेगिंग इशू वगैरह देखने को मिलता था, साथ ही बीच बीच में जीटर इशू भी देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके और भी बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं तो आपको काफी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों गेम खेलने के टाइम पर बैटरी जो है काफी ज्यादा कंज्यूम होता था, तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिसकी वजह से जो बैटरी परफॉर्मेंस है, बैटरी यूजेस है, वो गेम खेलने के टाइम पर आप थोड़ा सही देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम खेलते थे उस टाइम पर काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम होता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसका चार्जिंग स्पीड भी यहाँ पर सही देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों पावर मेनू में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से सिंपल सा पावर मेनू देखने को मिलता है। यहाँ ऊपर देखेंगे तो आपको लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है और नीचे के साइड में आपको इमरजेंसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी जो सेंटर में आपको रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये पावर मेनू दोस्तों ColorOS 13 का पावर मेनू है, जिसको इस अपडेट के साथ ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों फाइल मैनेजर या फिर माई फाइल्स के अंदर। यहाँ पर ऊपर देखेंगे तो आपको डिवाइस स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर आप एसडी कार्ड यूज करते हैं तो यहीं पर ही उसका भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लाउड ड्राइव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। नीचे आपको फोटोज, वीडियोस, आइडियोज वगैरह का न्यू आइकन के साथ देखने को मिलता है। साथ ही आपको नीचे की साइड में सोर्स और favourite, recent, deleted, private save वगैरह का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और ये माई फाइल एप्स जो है ColorOS 13 का एप्स है, जिसको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ऐड कर दिया है। अगर आप ColorOS 13 का माई फाइल्स एपीके फाइल जो है डाउनलोड या इंस्टॉल नहीं करते हैं तो भी आपको ये वाला फाइल मैनेजर या माई फाइल्स देखने को मिलता है, जिसको इस अपडेट के साथ डिफॉल्ट ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों क्लॉक एप्स का। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको इस अपडेट के साथ कुछ इस टाइप से न्यू क्लॉक स्टाइल देखने को मिलता है। और ये क्लॉक स्टाइल भी दोस्तों आपका ColorOS 13 का ही क्लॉक स्टाइल है, जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको क्लॉक सर्कल में शेडोज के रूप में देखने को मिलता है। साथ ही अगर आप क्लॉक सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पर आपको गेस्चर मोड का ऑप्शन दे दिया है अलार्म को स्टॉप करने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का गेस्चर मोड देखने को मिलता है, जिसके थ्रू आप अलार्म को स्टॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लॉक एप्स को भी ColorOS 13 के क्लॉक एप्स से रिप्लेस कर दिया है और ये बाय डिफॉल्ट इस अपडेट के साथ देखने को मिलता है। तो ये रहा दोस्तों इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।